पंजाब दे जिलालो दे अना दे विच एक मंद पागी खबर ने स्वेर सारी दस तक दिती, जिस दे विच गैस लीक होन दा मामला सामने आया है, गैस पुरा लाके दे विच दस्या जारे आक एक बंद पाए कोल्ड स्टोर दे विच गैस लीक होई, जिस दे करके एडी वडी त्रासधिवाप्री जिस दे विच होनतक मिणी जानकरी मदाबख्ग 11 लोकां दि मौथ हो गई है इस हो किए करीक अर्दे लोक भी शामलने इस दे विच दो बच्चे भी शिकार हुए ने मोथ दे मुझ जात है इस होजोई इक दी अमर 10 साल है इस तुलावा इस मसले दे पांज फीमेल दसी घारियाने बीबीयां दी मौत हुई इस मसले दे विछ लिज एंडाजले दे डी सी ने भी जानकारी सांजी की तियाय और इस मसले नो कमें किमें निग्रानी रखी जा रही है, एंडि य और एफ ड हूं पुझ के किमें आलाके नो सील कर दिया ने तकριेवन तिन तिन सो मीटर दे अंदर अंदर दे के रे नो सील कीता गया और ओ खाली करा जथा गया, जिससन दे करके के होर वड़ीत रास्ति नावापरे हाना के कई लोग इस मसले दे विच बिहोश दस्य जा रहे ने और इस मसले दे विच रासबा मेंबर्स जीव रोडा ने इस गाल दी जानकरी दिती है और हस्पताल प्रशासन दिनाल गाल बात करके जिला प्रशासन अल गाल बात करके एह हुकम भी दिते ने के मानने भी ट्वीट कीता है त्योना ने कि है कि असी परिशासन नो हुकम दिते ने अंडियार इप दिया टीमा दिला परिशासन इस दे विच पूरी ने पुनता देना लगया होया है और सारे नो बचाउन दी कोशिश कीती जा रही है और इस कटना नो मंद पागा दसे है और ह देना दी इस गैस लीक होन देना ट्रेजडी जडी वापरी एस दे विच मौत हुई है तां इस मसले दे विच जड़ा इतरास दी वापरी जड़े लोग बेहोश होई ने उननो हस्पिताल दाखल करवा देता गया है जेरे इलाज ने कहिया दी हालत बेहद गम बीर दसी जा जा रहा है कि मौतां दी गिनती वद सक दी है होन तक जड़ी जानकरी मिली है इस दे विच कवीलाश नाम दे वेक्ती दी भी मौत हुई है और इस दे नाड ही दस्या जा रहा है कि उस दी जड़ी वाइफ सी वर्षा जिस दी उमर 35 साल सी ते उस दे तिन बच्चे सी कलपना सोड़ा साल अबे तेरा साल ते अर्यान दास साल ए पंज लोक ने जड़े इस दे विच पाए गए ने जिना दी मौत हुई है ते इना दा जड़ा पशोक कड़ है ओ बिहार दे नाड है पर होने पिछले ती साल ना तो पंजाब दी विच रहे सी करू कर दे करी कर दे 35 साल सी पुत्तर श्री अशोक गोयल ग्यासपुरा दे रहन वाड़े ने करियाना स्टोर चला रहे सी उन्हादी मौत हुई है ते उस दिनार उस दी जडी वाइफ पतनी प्रीती ते उस दी मदर कमलेश गोयल ओ भी एक प्रवार दे तेन जी ने इस दे विच मारे गए ने ते सबंदत रख देने पार होन पिछले वी बाई साल तों पंजाब दे विच सैटल हो चुके सी अपनी रोजमरा दी जिंदगी गुजार रहे सी नवनीत कुमार जेना दी उमर 49 साल है ता उना दी मौत हुई है गयास लीक मामले दे विच गयास पुरा दे विच रहन वाड़े जेड़े अकाउंटेंट दा कम कर दे सी उना दी मौत हुई है ते उना दी वाइफ नीतू दे विच जेना दी उमर 37 साल सी ओवी यस्तरास्टी में गयाए ते उना दा प्रा है नितन कुमार जेना दी ऊमर 40 साल है ओ जेरे लाजने सेवल हस्पिताल देविच ता नितन जेड पिशले वी साल तो लदे आना एरिये देविच लाके देविच आके वसेन ज्यादा तरह ना देविच जड़े मरनवाले लोकां दी गिनती है उन्हादा असबांद प्रवासी मजदूर ने उन्हादा पछोकड होरना सूबयां दी नाड़ा है पर कई साला तो पंजाब देव और उत्यों दा जड़ा तिन सो मेटर दा के रहा है उसनो सील कीता गया है ताकि उस पासे कोई होर लोक ना जान होर लोकां दी गिनती है इस तरास दी देविच शामल ना होवे इस करके प्रशासन जड़ा लगया होया जड़े जेरे लाज ने उन्हादे लाज नो लेके MP सं उचित कीता जावे तो मुख मंतरी को वंतमान ने वी जड़ोए कटना वापरी उस तो बार ट्वीट करके कहा के कटना बेहद मांद पागी है इसनों लेके परशासन पूरी तरह सरगारम है और लगया होया है असी हुकम दे देते ने इस मसले देवे जिला परशासन की कर र लगया है असी मैन होल्स दे विच हुन सैंपल्स कडन लगया है इत कोई लगया है गया कुई लेके कैमिकल मिथेन देणल रियक्त कर गया है ते जेढेया है होया है और लेवेन बेखनी है ते लिच देणल पुष्टी कीती जारही है गया ओने मैन होल्स मिचिफ conductor, NDRF is engaged in the process of extracting samples, these samples for various kind of chemicals test करवाई ब्यादगे, ओदे नाल सानू थोड़ी ज्यादा information आएगी, जिड़ा सारा एरिया हेगा with safe distance, जिड़ा एवादे ब्यादेटा गया हेगा, बट क्योंकि, क्योंकि जिड़ी ग्यास निकली है, जिद्रों भी निकली हेगी है, हवा राही स्प्रेड कर दिये, इसलिए तो आजे माधियम राही, असी लोकानू भी कहना चांदे है, कि थोड़ा जाहोर, धीरे धीरे असी कॉड़न दा एरिया भी बधा रहे है गया, और लोकानू भी ते तो आनू भी सारे आनू अपील है, पैनिक, ओविसली जड़ी गास मितली सेगी, काफी हद तक डैल्यूट हो गई है, पर जस्टू चेक के एदा स्प्रेड किदर तक है, ओखुन जड़ी कॉर्परेशन दी भी टीम्स है गया, बीपी सीपी दी भी टीम्स है गया, NDRF भटिले तो भी चेली होई है, जस्ट अबाउट तो रीच, सो वी अजस्ट गोइंग टू, जस्ट गोइंग टू, के एक इदर तक पैल्या होया है, सारे आनू रेक्वेस्ट हैगी है, के तुसी चली तरह आपने मास्क पालेो, ते कॉर्डन नू बदा देओ, आले द्वाले दे लोग का नू अपील है, तो स्टे अवे फॉम देस एरिया, फॉर लिटल लॉंगर, जट्ता कसी कहन देनी, काइंडली तुसी अपना एरिया थोड़ा दूर रखुँ, जेवे भी सानू पता चल जाएगा, परवारां दे बाँ फडल नहीं बेहा जरूरी हो जान्दा है, उनना दी सहायता राशी उनना नू महिया करौनी, तांकि जेडे परवारां दे जी हमेशा ली विशड चुके ने इस तरास्ती देविच, उना दा कोई ना कोई सहारा बन सके, तां पंजाब सरकार मुहाब जी दिराशी के नहीं अलान कर दिया, जल्दी इस दा अलान हो सागदा है, फिलहाल मुख मंतरी पगवां तमान ने ट्वीट करके, इस कटना दे उत्ते दुख प्रगटाया, और नाली परिशासन नों हुकम भी दिते ने, के हर संबब मददा जड़ी, ओकीती जानी चाहिए दी है, देख दे हैं, और वाले समय दे वे छोर की, आपडेट इस मसले ते मिलदा है, कारन लब बे जा रहे हैं हालां के, दो थामा दे उत्ते जड़ी जाँच चाल रही है, उस वेचे एक थान दे होते, के हाँ जारे है, के जड़ा सीवरे जाए, उस दे विच्चों जड़ी गैस के सदे नार मिली की, काई गैसां दा की मिशरन सी इसकर के, जहरीली गैस हो गई, जैसे नार कई लोकां दी जान चली गई है, जहां फिर कोल्ड स्टोर सी जड़ा, मिल्क प्लांट स्थानक दस्या जा रहे है, के उथे दो तो बने पदार्थानों ठंडा करन दे ले जड़ियां गैसां दा, दी वर्तो हुंदी सी, उस दे विच्चों ओ गैस लीक होई है, जिसकर के सारी तरास दीवाप्री है, देख दे हैं कि प्रशासम वलों, सरकार वलों इस मसले दे विच होर की आपडेट देता जानदा है, पर हाल दी कड़ी जो जान कर इसाड़े तक कुजी है, वसी कोशिश कीती तो हाड़े ना सांजी कीती जाए, फिलाल इस खबर वे चैना ही तुसी बढ़े रो एबी सी पंजाब देना है,